Good morning to all of you. आज का अपना टॉपिक है इनकम फ्रॉम सैलरी में Perquisites. Perquisites को अपन Perquisites कह सकते हैं, अपन फैसिलिटीज सुविधाएं भी कह सकते हैं। ये Perquisites क्या होता है? Perquisite किसी भी कर्मचारी को एक वस्तु के रूप में जो सुविधाएं दी जाती है वो Perquisites की श्रेणी में आएंगे। अब कितना टैक्सेबल, किस, अ, अ, Income tax की बात, Income tax के हिसाब से कितना टैक्सेबल होना चाहिए और कितना टैक्स फ्री होना चाहिए, इसके लिए अपन तीन कैटेगरी में डिवाइड करेंगे Perquisites को। एक तो fully taxable perquisites for all the employees, और सेकंड है perquisites taxable only for specific employees, और थर्ड है fully tax free perquisites for all the employees. यानी तीन कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। एक तो ऐसे, अ, Perquisites या फैसिलिटी जो सभी कर्मचारियों के टैक्सेबल है। सेकंड है कि ऐसे Perquisites या टैक्स, अ, फैसिलिटी जो ओनली स्पेसिफिक एम्प्लॉइज के लिए, अ, टैक्सेबल है। स्पेसिफिक एम्प्लॉइज की बात करें तो अपन आगे विस्तार से पढ़ेंगे। और बात थर्ड है इसमें fully tax free perquisites for all the employees, यानी ऐसे Perquisites या फैसिलिटी जो सभी कर्मचारियों के लिए टैक्स फ्री है। अब पहले बात करते हैं अपन fully tax free perquisites for all the employees. इसमें फर्स्ट है रेंट फ्री अकोमोडेशन, किराया मुक्त मकान की सुविधा। रेंट फ्री अकोमोडेशन टॉपिक को अपन विस्तार से पढ़ चुके हैं वैसे तो, लेकिन एक बार इसको संक्षिप्त में एक बार और देख लेते हैं। रेंट फ्री अकोमोडेशन, किराया मुक्त मकान की सुविधा, किसी, अ, नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारी को मुफ्त में रहने, रहने के लिए मकान की सुविधा दी जाती है तो वह कहलाएगी किराया मुक्त मकान की सुविधा या रेंट फ्री अकोमोडेशन। अब वो जो सुविधा दे रहा है, हो सकता है वो खुद के मकान में, खुद के मकान भी दे सकता है या वह, अ, किराए पर लेकर भी दे सकता है। तो पहले बात कर, अ, तो इसके लिए कितना टैक्स वैल्यू होना चाहिए और कितना टैक्स फ्री होना चाहिए, इसकी बात करते हैं। तो यदि एम्प्लॉयर यदि, अ, खुद का मकान किराए पर दे रहा है तो उसका कितना पार्ट उस व्यक्ति कर्मचारी की Income tax के लिए, अ, टैक्सेबल होना चाहिए। तो इस, इसके लिए देखेंगे कि ज-, जहां पर वह कर्मचारी जॉब कर रहा है, जहां पर वह मकान की सुविधा है, वहां की कस्बे या सिटी की जनसंख्या क्या है। यदि वहां की जनसंख्या 10 लाख तक है तो उसकी कर्मचारी की सैलरी का 7.5% टैक्सेबल होगा। और यदि वो उसकी जनसंख्या, वहाँ कस्बे की जनसंख्या 10 लाख से अधिक लेकिन 25 लाख तक है तो उस कर्मचारी की सैलरी का 10% टैक्सेबल होगा। और यदि वहाँ की जनसंख्या 25 लाख से भी अधिक है तो उस कर्मचारी की सैलरी का 15% क्या होगा, टैक्स फ्री होगा, टैक्सेबल होगा सॉरी। और यदि कर्मचारी, यदि एम्प्लॉयर नियोक्ता किराए पर लेकर देता है तो उस कर्मचारी की सैलरी का 50% और 15% और एक्चुअल रेंट, वास्तव में जो रेंट पे कर रहा है, दोनों में से जो भी राशि कम होगी वह कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगी। यानी जैसे मान लेते हैं कि कोई कर्म है, कर्मचारी को जब नियोक्ता के द्वारा मकान दिया जा रहा है, यदि वह खुद का मकान है तो वहाँ की जनसंख्या दस लाख तक है तो साढ़े साढ़े सात परसेंट टैक्सेबल होगी। वहाँ की जनसंख्या दस से पच्चीस के बीच में है तो दस परसेंट टैक्सेबल होगा, और वहाँ की जनसंख्या पच्चीस लाख से अधिक है तो पंद्रह परसेंट टैक्सेबल होगा। अब यदि जैसे मान लो मकान किराए पर लेकर दे रहे हैं तो सीधी सी बात है वहाँ जो उसको रेंट चुका रहा है एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय की तरफ से, वो रेंट और या उसकी सैलरी का पंद्रह प्रतिशत दोनों में से जो भी कम होगा वो उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। यानी कि एक कर्मचारी के लिए रेंट फ्री अकोमोडेशन जो टैक्सेबल होगा मैक्सिमम पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि एक इसमें फर्निश्ड हाउस की बात करते हैं। फर्निश्ड हाउस का मतलब है यदि कर्मचारी को जो फैसिलिटी दी, दी जाती है रेंट फ्री अकोमोडेशन की, उसके साथ में यदि फर्नीचर की सुविधा भी दी जाती है तो क्या होगा, उसकी जो कॉस्ट में फर्नीचर की कॉस्ट का दस प्रतिशत उसमें और रेंट फ्री अकोमोडेशन की जो वैल्यू उसमें ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, या फिर यदि फर्नीचर किराए पर लेकर दिया जा रहा है तो जो किराए के रूप में, जो किराए के रूप, जो रेंट पे लेकर जो फर्नीचर दिया जा रहा है तो जो रेंट को जो चार्ज लग रहा है एम्प्लॉयर के द्वारा दिया जा रहा है वह रेंट उसमें ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, अब अगर टू हाउस ऑन ट्रांसफर यानी टू हाउसेस ऑन ट्रांसफर या नब्बे दिन का नियम। नब्बे दिन का नियम क्या होता है कि यदि कर्मचारी का क्या है कि एक जगह से किसी दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाता है और ट्रांसफर होने के बाद में ये मानते कि पहली जगह उसको अ, मकान मिल रहा है, उसके बाद में उसका दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाता है, दूसरी जगह ट्रांसफर होने के बाद में वहाँ पर भी उसको मकान मिल जाता है, तो उस केस में क्या होगा कि उसके लिए कौन से मकान की जो उस टैक्सेबल होना चाहिए, तो क्या होगा कि नब्बे दिन तक, तीन महीने तक, यानी नब्बे दिन तक तो क्या है कि जिस दोनों जगह उसको मकान मिल रहा है, दोनों जगह सुविधा है, मकान की सुविधा मिल रही है उसको, तो क्या होगा कि तीन महीने तक दोनों में से जिसकी वैल्यू कम होगी वह उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। और यदि कर्मचारी नब्बे दिनों के बाद में भी खाली नहीं करता है तो उसके दोनों मकान जो पहले पोस्टिंग थी वहाँ पर और जो अब पोस्टिंग हो गई वहाँ पर, दोनों जगह क्या होगा कि दोनों मकान उसके लिए टैक्सेबल हो जाएँगे। सीधी सी बात है कि नब्बे दिन का नियम यह कहता है कि यदि कर्मचारी का ट्रांसफर किसी दूसरी जगह हो जाता है और वहाँ पर भी उसे रेंट फ्री अकोमोडेशन की सुविधा दी जाती है तो दोनों मकानों में से जहाँ पहले पोस्टिंग थी और जहाँ बाद में पोस्टिंग हो गई है, तो दोनों जगह में जिस मकान की वैल्यू कम होगी वह उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। लेकिन यदि कर्मचारी फिर भी खाली नहीं करता नब्बे दिन के बाद में भी, तो उस कर्मचारी के लिए दोनों मकान की वैल्यू टैक्सेबल हो जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं सैलरी मीन्स क्या क्या लिया जाएगा। भाई अपन ने बात की कि सैलरी अगर 10, वहाँ की कस्बे की जनसंख्या 10 लाख से कम है तो सैलरी का साढ़े सात परसेंट टैक्सेबल होगा, और वहाँ की जनसंख्या 10 से 25 के बीच में तो 10% टैक्सेबल होगा, और वहाँ की जनसंख्या यदि 25 लाख से ऊपर है तो 15% टैक्सेबल होगा। तो अपन जो सैलरी का परसेंटेज निकालेंगे, सैलरी में क्या क्या शामिल करेंगे? अपन सैलरी में शामिल करेंगे basic salary plus D A part of service condition plus bonus plus commission plus taxable portion of all allowances, ये सभी उसमें शामिल करेंगे। अब value of interest free loan क्या होता है कि कर्मचारी के द्वारा, नियोक्ता के द्वारा यदि कर्मचारी को इंटरेस्ट फ्री लोन की सुविधा दी जाती है, यदि कर्मचारी को मुफ्त ब्याज में ब्याज मुक्त ऋण की लोन की सुविधा दी जाती है तो उसके लिए कितना टैक्स, तो जहां पर जो रेट है, rate charge by SBI on first day of relevant previous year, यानी जैसे अपना प्रीवियस ईयर कौन सा भी चल रहा है, जैसे 2019-20 की बात करते हैं अपन, तो 1 अप्रैल 2019 को जो इंटरेस्ट रेट है उस इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग उस पर टैक्स, उस पर टैक्स लगेगा। Interest shall be calculated on the outstanding balance for each loan as on the last day of each month. प्रत्येक महीने की लास्ट डेट को जो बैलेंस रहेगा उस पर कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है। और यदि however nothing shall be taxable if loan in aggregate do not exceed 20,000। अब यूं मानते हैं कि जैसे मान लो किसी कर्मचारी ने यदि लोन ली है और वो लोन 20,000 से कम है, वह लोन यदि 20,000 से कम है तो उसके ऊपर उसके जो इंटरेस्ट उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि 20,000 तक छूट दी जाती है। और इसके अलावा if the loan provided for the treatment of specified disease, क्या होता है यदि कर्मचारी को कोई स्पेशल केस में यदि लोन दिया जाता है तो वह लोन, तो वह लोन के लिए जो इंटरेस्ट उस पर टैक्स नहीं लगेगा। जैसे मान लो किसी बीमारी के लिए दिया जाए, जैसे हृदय रोग, कैंसर हो गया, किडनी रोग हो गया, एड्स हो गया, क्षय रोग हो गया, तो इन सभी केस में क्या होगा कि उस कर्मचारी को इंटरेस्ट पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। अब बात करते हैं यूज ऑफ मूवेबल असेट्स। यदि कर्मचारी को नियोक्ता के द्वारा किसी मूवेबल असेट्स यानी चल संपत्ति को यूज में लेने के लिए कहा जाता है, यानी यूज, यूज, यूज करने के लिए दी जाती है, तो क्या होगा यदि जैसे मान लो बात करते हैं लैपटॉप और कंप्यूटर, यदि लैपटॉप और कंप्यूटर की फैसिलिटी दी जाती है तो कुछ वैल्यू चार्ज नहीं की जाएगी, ठीक है, कोई टैक्स नहीं लगेगा उस पर। और यदि अदर असेट्स, इस लैपटॉप और कंप्यूटर के अलावा कोई वस्तु, कोई चल संपत्ति यदि नियोक्ता के द्वारा कर्मचारी को दी जाती है तो क्या होगा, जो संपत्ति लैपटॉप और कंप्यूटर के अलावा, ठीक है, तो लैपटॉप और कंप्यूटर का जो संपत्ति दी जाती है चल संपत्ति, तो उसकी जो कॉस्ट है उसका दस प्रतिशत, और यदि वह चल संपत्ति खुद कर्म एम्प्लॉयर की नहीं है और वो खुद किराए पर लेकर दे, दे रहा है तो जब वह किराया चुका रहा है वो राशि, ठीक है, तो यदि खुद की है और खुद, खुद की संपत्ति यदि कर्मचारियों के यूज में लेने के लिए दे रहा है तो उसकी कॉस्ट का दस प्रतिशत, और यदि वह किराए पर लेकर, लेकर दे रहा है तो जो किराए की राशि वह एम्प्लॉयर चुका रहा है तो कर्मचारी के हाथ में वो टैक्सेबल होगी। ठीक है, अब बात करते हैं ट्रांसफर ऑफ मूवेबल असेट्स। यदि मूवेबल असेट चल संपत्ति यदि कर्मचारी को परमानेंट दी जाती है, value of the benefit shall be actual cost of the asset shall be reduced by the following percentage for each completed year, ignoring, ignoring fraction from the date of purchase put to use by the employer. क्या होता है कि यदि करंट असेट्स चल संपत्ति यदि एम्प्लॉयर के द्वारा कर्म एम्प्लॉय को परमानेंट दी जाती है या ट्रांसफर की जाती है उसको, तो उसके लिए कितनी वैल्यू टैक्सेबल होती है, तो ये देखा जाएगा। यदि कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स दिए जा रहे हैं तो कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में क्या होगा कि उसके ऊपर पचास प्रतिशत की दर से रिटर्न डाउन वैल्यू के आधार पर उस पर डेप्रिसिएशन घटाने के बाद की जो वैल्यू होगी उस पर जो वैल्यू होगी वो वैल्यू कैलकुलेट की जाएगी, वो टैक्सेबल होगी। यानी यूँ मानते हैं रिटर्न डाउन वैल्यू एंड क्रमागत ह्रास विधि। जैसे मान लो एक लाख रुपए की वस्तु है, उस पर दस पर जैसे मान लेते हैं टेन परसेंट रिटर्न डाउन जो डेप्रिसिएशन की रेट है, तो जैसे एक लाख पर दस परसेंट घटाने के बाद में कितना रहा, नब्बे हजार। फिर नब्बे हजार पर दस प्रतिशत घटाया जाएगा, फिर कि जैसे मान लो दस हजार, नब्बे हजार पर दस प्रतिशत हो गया अगले साल में, फिर नौ हजार, फिर नब्बे हजार माइनस नौ हजार, फिर कितना बचा इक्यासी हजार। इस प्रकार रिटर्न डाउन वैल्यू जो डेप्रिसिएशन की मेथड है उसके आधार पर डेप्रिसिएशन घटाने के बाद की जो वैल्यू रहेगी उस पर वो वैल्यू ली जाएगी कंप्यूटर एवं इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स में। अब बात करते हैं मोटर कार। यदि मोटर कार ट्रांसफर की जाती है एक एम्प्लॉयर के द्वारा एम्प्लॉय को, तो उस पर बीस प्रतिशत की दर से रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड के आधार पर डेप्रिसिएशन घटाने के बाद में जो वैल्यू रहेगी वो कर्मचारी के हाथों में टैक्सेबल होगी। ठीक है, इसके अलावा जैसे कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स हो गए, मोटर कार हो गए, इसके अलावा यदि जैसे मान लो कोई असेट्स को मूवेबल असेट्स यदि कर्मचारी को ट्रांसफर की जाती है तो उस पर क्या होगा, एसएलएम मेथड के आधार पर डेप्रिसिएशन घटाने की बात की दस प्रतिशत एसएलएम मेथड के आधार पर डेप्रिसिएशन घटाने के बाद की जो वैल्यू होगी वह कर्मचारी के हाथों में टैक्सेबल होगी। SLM method straight line method, जैसे एक बार जो जैसे मान लो कि मेन जैसे मान लो एक लाख रुपए की है उस पर दस परसेंट दस हजार, फिर प्रति प्रतिवर्ष दस हजार दस हजार घटते जाएंगे, यानी हो गई स्ट्रेट लाइन मेथड, सीधी रेखा ह्रास पद्धति।
अब इसके बाद में है leave travel concession if the journey is made by air other than by air. यदि कर्मचारी को किसी यात्रा पर जाने के लिए ऑफर मिलता है और यदि कर्मचारी टूर पर जाता है तो उस टूर पर जाने में यदि पर्सनल टूर पे जा रहा है तो क्या होगा, उसके जो भी कोई खर्चा वगैरह होगा वो कर्मचारी एम्प्लॉयर के द्वारा दिया जाएगा, वह उस कर्मचारी के हाथ में टैक्सेबल होगा। और यदि किसी ऑफिशियल ड्यूटी को पूरा करने के लिए यदि कर्मचारी जा रहा है तो वह फुली एग्जाम्प्ट होगा। Valuation of perquisites, valuation of perquisites of gift, voucher और टोकन। यदि कर्मचारी को, यदि एम्प्लॉयर के द्वारा किसी कर्मचारी को गिफ्ट दी जाती है, उपहार स्वरूप कुछ वस्तु दी जाती है, तो वह वस्तु यदि पाँच हजार रुपये तक की है तो वह टैक्स फ्री है, और यदि पाँच हजार से ऊपर की है तो जितनी वैल्यू एग्जिट हो रही है वह एक, वह अमाउंट टैक्सेबल होगा। जैसे मान लेते हैं कर्मचारी को वस्तु के रूप में छह हजार रुपये की गिफ्ट दी जा रही है, तो क्या होगा, पाँच हजार रुपये तक तो वो टैक्स फ्री रहेगी, बाद का एक्सेस अमाउंट है हजार रुपये, वह अमाउंट टैक्सेबल होगा उस कर्मचारी के लिए, ठीक है। और यदि however if the gift is by way of cash और बाय वे ऑफ चेक, यदि कैश और चेक के द्वारा दिया जा रहा है तो पूरी का पूरा अमाउंट क्या होगा, उस कर्मचारी के हाथ में टैक्सेबल होगा। वैल्यूएशन ऑफ क्रेडिट कार्ड क्या होता है, यदि कर्मचारी को क्रेडिट कार्ड की सुविधा एम्प्लॉयर के द्वारा, नियोक्ता के द्वारा क्रेडिट कार्ड की सुविधा दी जा रही है और वही उस सुविधा का यूज कर रहा है कर्मचारी, और जितने अमाउंट से क्रेडिट कार्ड का यूज किया उसने, तो जितने अमाउंट से यूज किया वह अमाउंट उसके लिए टैक्सेबल होगा। और यदि कर्मचारी खुद का कार्ड न देकर, नियोक्ता खुद का कार्ड न देकर कर्मचारी खुद के कार्ड से यूज कर रहा है और उस खर्चे का रिम्बर्समेंट नियोक्ता से करवा रहा है, तो जितना अमाउंट नियोक्ता के द्वारा उसको रिम्बर्समेंट करने के लिए दिया जाएगा वह अमाउंट उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। Valuation of perquisites, club expenditure, यदि को क्लब फैसिलिटी दी जा रही है तो क्लब फैसिलिटी के अंतर्गत जितना खर्चा कर्मचारी नियोक्ता के द्वारा किया जा रहा है वह उस कर्मचारी के हाथ में टैक्सेबल होगा। लेकिन यदि जैसे हेल्थ क्लब के लिए दी जा रही फैसिलिटी, स्पोर्ट्स फैसिलिटी दी जा रही है या ऐसी कोई फैसिलिटी दी जा रही है तो वह फुली एग्जम्प्ट होता है। यानी हेल्थ क्लब, स्पोर्ट्स क्लब की फैसिलिटी सभी कर्मचारियों के लिए टैक्स फ्री है।
स्वेट इक्विटी शेयर्स यानी कर्मचारी स्टॉक विकल्प योजना व स्वेट इक्विटी अंश। इसमें केस में क्या होगा कि अधिसूचित अंशों के मामले में विकल्प उपयोग करने वाले दिन का बाजार मूल्य लिया जाएगा, ठीक है। और गैर अधिसूचित अंशों के केस में उचित मूल्य का निर्धारण मर्चेंट बैंकर द्वारा किया जाएगा। Employer contribution towards approved superannuation fund. The amount of any contribution to an approved superannuation fund by the employer in respect of SSA employee to the, uh, extent it exceed 1 lakh. It is taxable in the year in which contribution is made. यानी जिस ईयर में कंट्रीब्यूशन दिया जाएगा उस दिन उसमें उस वर्ष में टैक्सेबल होगा। अब बात करते हैं Perquites. स्पेसिफाइड स्पेसिफिक पर्सन कौन होते हैं? पहले बात करें हमने fully taxable perquisite for all the employees. अब बात करेंगे, अ, perquisite taxable for specific person. अब Perquites, वो is specified employees. Specified employees कौन से हैं? An employees who is drawing a salary in excess of पचास हजार से, यदि पचास हजार तक की सैलरी उठाता है और एम्प्लॉय वो has substantial interest in the employer com employer company, यदि उसको बीस प्रतिशत सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब होता है यदि उसकी शेयर बीस प्रतिशत शेयर उसके पास हो गए तो उसका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट रहेगा और वह स्पेसिफाइड एम्प्लॉय कहलाएगा। यानी उसके पास यदि कर्म बीस प्रतिशत अधिक शेयर उस कंपनी के उस कर्मचारी के पास में, अब उसको स्पेसिफिक पर्सन को यदि पर्स, पर्सनल एक्सपेंडिचर वगैरह दी जाता है, जैसे मान लो sweeper, gardener, watchman, personal attendant आदि की जो सुविधा दी जाती है, तो वास्तव में जो एम्प्लॉयर के द्वारा जो खर्चा किया जा रहा है actual cost to the employer, तो वह उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। अब इसके अलावा जैसे गैस की, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर की फैसिलिटी दी जा रही है, तो उस केस में क्या होगा, ऑन सोर्स यानी खुद के द्वारा दी जा रही है, तो उसके जो उत्पादन प्रति यूनिट उत्पादन है, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट पर यूनिट, उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। और यदि वह, अ, खुद वह, अ, उसके लिए बिलों का भुगतान कर रहा है एम्प्लॉयर, तो क्या होगा, amount paid, amount paid to outside agency, जो आउटसाइड एजेंसी को जो अमाउंट पेड कर रहा है वह कर्मचारी के हाथ में टैक्सेबल होगा। अब चिल्ड्रन एजुकेशन हो गया, if the deduction facility is owned by employer, एक तो है कि उसकी फैसिलिटी यानी उसके द्वारा दी जा रही है, उस खुद की स्कूल होगी। Free education is provided in any other education institute by the reason of employee being in employment of that employer. Fair market value of such similar education, however nothing shall be taxable value per child does not exceed 1000 per month. क्या होता है कि यदि, अ, कर्मचारी को जैसे मान लो कि वो अपनी खुद की खुद की स्कूल है और उसमें कर्मचारी के बच्चों को पढ़ने की सुविधा दी जा रही है तो वहाँ देखा जाएगा कि वो आसपास की जो फेयर मार्केट वैल्यू क्या है वहाँ की एजुकेशन की, उसके आधार पर वहाँ की वैल्यू निकाली जाएगी और टैक्स लगाया जाएगा। However, nothing shall be taxable if value per child does not exceed यदि वहाँ की पर मंथ एक हजार रुपये से कम की फीस है तो वो कर्मचारी के लिए टैक्स फ्री रहेगी। और अदर केसेस में क्या होगा, actual expenditure incurred by employer, यदि मान लो कर्मचारी नियोक्ता वहाँ खुद की स्कूल नहीं है और दूसरे की स्कूल में पढ़ने के लिए जो सुविधा दे रहा है तो वास्तव में वो जो पेमेंट कर रहा है वो पेमेंट उसको कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। अब बात करते हैं वैल्यूएशन ऑफ मोटर कार। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है वैल्यूएशन ऑफ मोटर कार वाला। अब इसमें बात करते हैं अपन वैल्यूएशन ऑफ मोटर कार में क्या होगा, when car is owned by hired by employer, when car is owned and used by the employer. एक तो हो सकता है when employer is owner of the motor car, यदि वो ओनर खुद मालिक हो मोटर कार का, और दूसरा ये भी हो सकता है कि वह किराए पर लेकर दे रहा है। When car is owned or hired by employer and used for actually for office purpose nil or exclusively personal purpose actual running maintenance. इसको अपन विस्तार से देखते हैं एक बार, शुरू से आते दोबारा। अब क्या होगा इस केस में, when motor car, दो दो कैटेगरी हो इसमें, when employer is owner of the motor motor car, when motor car used for office only. यदि ऑफिस के पर्पज के लिए यूँ मानते हैं कि यदि मोटर कार खुद कर्मचारी की एम्प्लॉयर की है और वो ऑफिस के पर्पज के लिए यदि मोटर कार की सुविधा दे रहा है कर्मचारी को, यदि ओनली ऑफिस के लिए ऑफिस पर्पज के लिए दी जा रही है तो वह कर्मचारी के हाथ में आ, कोई वैल्यू और नील टैक्सेबल होगा, कोई वैल्यू टैक्सेबल नहीं होगी। एक बार दोबारा से देखते हैं कि when car is on और hired by employer and used for, क्या होता है यदि एम्प्लॉयर अपने कर्मचारी को कोई मकान की मोटर कार की सुविधा देता है और वो उसका मका, खुद नियुक्ता मालिक है और उसको मोटर कार की सुविधा देता है और ओनली ऑफिस पर्पज के लिए देता है, तो उस केस में क्या होगा कि उसके लिए टैक्सेबल नील होगा, कोई टैक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि वो जो भी सुविधा दे रहा है वो ओनली ऑफिस के लिए दे रहा है। अब सेकंड बात करते हैं, यदि वह उसकी सुविधा खुद के निजी निजी पर्सनल पर्पज के लिए दे रहा है यदि वो सुविधा, तो क्या होगा कि उस कर्मचारी उस कर्मचारी ने उसकी ड्राइवर सैलरी भी दे रहा है या कोई एम्प्लॉयर के द्वारा जो खर्चा किया जा रहा है वो प्लस उस मोटर कार की कॉस्ट का दस प्रतिशत उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। ठीक है, ये हो गया एक तो ऑफिस पर्पज के लिए एग्जाम्प्ट हो जाएगा, और यदि पर्सनल पर्पज के लिए एम्प्लॉयर की पेड बाय एम्प्लॉयर प्लस उसका मोटर कार की कॉस्ट का दस प्रतिशत प्लस और भी जो कोई खर्चा जो पेमेंट किया जा रहा है एम्प्लॉयर के द्वारा वह कर्मचारी के लिए टैक्सेबल हो जाएगा। अब इसके बाद तीसरी कंडीशन ये आ सकती है कि वह सुविधा पार्टली ऑफिस के लिए भी दी जा रही हो और पार्टली पर, पर्सनल पर्पज के लिए भी दी जा रही हो। तो इस केस में भी दो कंडीशन हो जाती है कि जब वह खर्च वह खर्चा पूरा एम्प्लॉयर के द्वारा दिया जा रहा हो और वह खर्चा एम्प्लॉय खुद भुगत रहा हो। तो पहले अपन बात करते हैं partly official and partly purpose पर पर्सनल पर्पज। तो उस केस में क्या होगा, यदि रिम्बर्समेंट पूरे खर्चे एम्प्लॉयर के द्वारा दिए जा रहे हैं तो उस केस में क्या होगा, उस कर्मचारी के लिए क्या होगा कि अठारह सौ रुपये पर मंथ यदि वह कार की क्षमता अप टू 1.6 लीटर सीसी यानी 1.6 लीटर सीसी से कम की क्षमता उस कार की, तो उस कर्मचारी के लिए अठारह सौ पर मंथ टैक्सेबल होगा। और उस कार की क्षमता 1.6 लीटर सीसी से ज़्यादा है तो उस कर्मचारी के लिए चौबीस रुपये पर मंथ टैक्सेबल होगा। यदि उसके साथ में यदि कर्मचारी के एम्प्लॉयर के द्वारा ड्राइवर फैसिलिटी दी जा रही है तो इसमें नौ सौ नौ सौ रुपये और ऐड हो जाएंगे। इस केस में क्या होगा, अप टू 1.6 लीटर सीसी में क्या होगा, अठारह सौ प्लस नौ सौ सत्ताईस सौ रुपये हो जाएंगे। और 1.6 लीटर सीसी से अधिक में क्या हो जाएगा, चौबीस सौ प्लस नौ सौ तैंतीस सौ रुपये हो जाएंगे। अब ये तो बात हो गई यदि खर्चे एम्प्लॉयर के द्वारा पेमेंट एम्प्लॉयर पेमेंट कर रहा हो खर्चों का। अब सेकंड कंडीशन इसमें हो जाएगी यदि कर्मचारी के द्वारा खर्चों का भुगतान कर्मचारी के द्वारा किया जा रहा है तो उस केस में क्या होगा कि यदि 1.6 लीटर सीसी तक की क्षमता वाली कार है तो छह सौ रुपये पर मंथ टैक्सेबल होगा कर्मचारी के लिए, और यदि 1.6 लीटर सीसी से अधिक है तो नौ सौ रुपये पर मंथ टैक्सेबल होगा। और यदि साथ में ड्राइवर फैसिलिटी दी जा रही है तो क्या उस केस में फिर नौ सौ रुपये नौ सौ रुपये ऐड हो जाएंगे, यानी एक पॉइंट छः लीटर सीसी में छह सौ प्लस नौ सौ पंद्रह सौ हो जाएंगे, और एक पॉइंट छः लीटर सीसी वाले से अधिक क्षमता वाली कार में नौ सौ प्लस नौ सौ अठारह सौ रुपये हो जाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं कि when car is owned owned by employee and used, यदि कार खुद कर्मचारी की है और वह यूज़ कर रहा है, यदि ऑफिशियल पर्पज ये यूज़ कर रहा है, अब सीधी सी बात है काम कार कर्मचारी की है और ऑफ़िस के लिए यूज़ कर रहा है तो फिर तो एग्जाम्प्ट होना ही चाहिए, टैक्सेबल तो कुछ नहीं होना चाहिए। अब सेकंड कंडीशन इसमें आ जाती है एक्सक्लूसिवली फॉर पर्सनल पर्पज, यदि पर्सनल पर्पज के लिए यूज़ में ले रहा है तो वो भी सही बात है, यदि वो खुद की गाड़ी है तो खुद यूज़ में तो ले गई तो उसमें भी कुछ टैक्सेबल नहीं होगा। लेकिन यदि उसके लिए यदि खर्चों का, जैसे मान लो उसकी सर्विस वगैरह के लिए यदि कोई खर्चे वगैरह एम्प्लॉयर के द्वारा किए जा रहे हैं, उसका पेमेंट एम्प्लॉयर के द्वारा किया जा रहा है, तो जो पेमेंट एम्प्लॉयर के द्वारा किया जाएगा वो उस कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगा। <clears throat> अब बात इसमें थर्ड कंडीशन आ जाती है पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल। अब क्या होगा कि यदि खुद की कार है कर्मचारी की है, वो ऑफ़िस में भी काम में आ रही है, वो घर पे भी काम में आ रही है, तो उस केस में क्या होगा कि नुकसान हो रहा है उसकी कार का, तो इसलिए क्या करेगा कि जो एम्प्लॉयर के द्वारा जो पेमेंट किया जा रहा उसमें लेस करेगा। यदि वह 1.6 लीटर सीसी से कम की कार क्षमता वाली कार है तो वह expenses paid by employer minus eighteen per month, यानी अठारह सौ रुपये घटा देगा, और जो वैल्यू होगी वह कर्मचारी के लिए टैक्सेबल होगी। और यदि वह कार 1.6 लीटर सीसी वाली क्षमता से अधिक है तो क्या होगा उस केस में, क्या होगा कि expenses paid by employer minus चौबीस सौ रुपये पर मंथ घट जाएँगे उसमें से। और यदि ड्राइवर की फैसिलिटी भी दी जा रही है तो जो एम्प्लॉयर के द्वारा पेमेंट किया जा रहा है उसमें अठारह सौ और चौबीस सौ के स्थान पर नौ सौ नौ सौ ऐड करते हुए सत्ताईस सौ और तैंतीस सौ रुपये घटा दिए जाएँगे। ठीक है, ये चैप्टर यहीं क्लोज होता है। Thank you.